हे गाइस, आज की वीडियो का टॉपिक है शोल्डर वर्कआउट। शोल्डर बॉडी का एक ऐसा मसल है जो कि आपके बॉडी को एक खूबसूरत वी शेप देता है। वैसे तो यूट्यूब और Facebook पे आपको हज़ारों वीडियोस मिल जाएंगी शोल्डर वर्कआउट की, लेकिन जो आज मैं आप लोग को पांच एक्सरसाइज बताऊंगा वो दी लेजेंड Arnold श्वार्ज़नेगर भी अपने वर्कआउट में लगाया करते थे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं पहली एक्सरसाइज की तरफ। तो शोल्डर की जो पहली एक्सरसाइज आपको लगानी है वो है दी आर्नल्ड प्रेस। याद रखिएगा, अक्सर लड़के आर्नल्ड प्रेस या डंबल प्रेस में ये गलती करते हैं कि वो ईगो लिफ्टिंग के चक्कर में एंड में डंबल को हिट नहीं कर पाते, इसकी वजह से उनका शोल्डर इम्बैलेंस हो जाता है। अगर आप भी ये गलती करेंगे तो आर्नल्ड का तो पता नहीं, लेकिन पुष्पा ज़रूर बनेंगे। तो आपको ईगो लिफ्टिंग नहीं करनी, बल्कि लाइट डंबल उठा के और अच्छे पोस्चर में 12 टू 16 रेप्स इस एक्सरसाइज के निकालने हैं और इस एक्सरसाइज के तीन सेट आपको मारने हैं। तो अब चलते हैं अपनी दूसरी एक्सरसाइज की तरफ। सेकेंड एक्सरसाइज है हमारी बेंट ओवर रेसेस। याद रखिएगा, ये एक्सरसाइज का सबसे अच्छा पंप हमारे शोल्डर के डेल्टोइड हिस्से पे पड़ता है, जो हमारे शोल्डर का पिछला हिस्सा होता है। तो इस सेट के भी हमें तीन सेट लगाने हैं 12 टू 16 रेप्स। अब चलते हैं अपनी तीसरी एक्सरसाइज की तरफ। हमारी एक्सरसाइज नंबर थ्री है शोल्डर प्रेसेस। याद रखिएगा, आपको शोल्डर प्रेस करते वक्त डंबल ऊपर मिलाने नहीं है, बल्कि जहां से आपने डंबल हिट करना शुरू किया है वहीं तक ऊपर ले जाना है। और इस एक्सरसाइज के भी आपको तीन set 10 to 12 reps hit करने हैं। अब चलते हैं अपनी चौथी एक्सरसाइज की तरफ। तो हमारी चौथी एक्सरसाइज का नाम है साइड डंबल रेसेस। तो हमें ईगो लिफ्टिंग इसमें भी नहीं करनी, लाइट डंबल उठा के इजीली बॉडी के पोस्चर को एक जगह पे रख के आराम से डंबल को ऊपर नीचे करना है। और इस एक्सरसाइज के भी हमें तीन set 8 to 16 reps hit करने हैं। अब चलते हैं अपने पांचवी एक्सरसाइज की तरफ। हमारी पांचवी एक्सरसाइज है बारबल फ्रंट रेसेस। इस एक्सरसाइज के भी आपको three set 10 to 12 reps hit करने हैं। ये थी आज की लास्ट एक्सरसाइज। इसी के साथ आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।